आपका bank account aadhar card से लिंक है या नहीं, कैसे पता करें एक नई प्रोसेस से। और जिन लाभार्थी का आधार बैंक सेटिंग स्टेटस इनएक्टिव आ रहे, इनएक्टिव से एक्टिव कैसे करना होगा, इसके बारे में हम इस वीडियो में जानकारी देंगे। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले सभी लाभार्थी को अपने आधार कार्ड से bank account link है कि नहीं ये चेक करना होगा। और जिन लाभार्थी का एक्टिव आ रहा है यानी चेक करने के बाद डीबीटी स्टेटस पर एक्टिव है, उन सभी लाभार्थी को कुछ भी नहीं करना होगा। और जिन लाभार्थी का इनएक्टिव आ रहा है यानी कि डीबीटी डिसेबल करके बता रहे हैं, उन सभी लाभार्थी को इनेबल करना होगा यानी कि एक्टिव करना होगा। सबसे पहले सभी लाभार्थी को अपने ही मोबाइल फोन से कोई भी एक इंटरनेट ब्राउजर को ओपन करना होगा। इंटरनेट ब्राउजर को ओपन करने के बाद ये चार्ज बार में आपको चार्ज करना होगा एनपीसीआई। एनपीसीआई चार्ज करने के बाद सबसे पहली वाली जो लिंक मिलेगा आपका NPCI dot O R G dot in, ये वाली लिंक पर क्लिक करना होगा। करने के बाद national payment corporation of India की ऑफिशियल वेबसाइट आपके मोबाइल डिवाइस में ओपन हो जाएगा। इसी पर आने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इसी पर मिलेगा देखिए आपको प्रोडक्ट्स, उसके बाद कंज्यूमर, आपको इसमें कंज्यूमर पर क्लिक करना होगा। आप सभी लोग चाहे तो आधार की ऑफिशियल वेबसाइट के मदद से भी चेक करा सकते हैं, लेकिन इसी वीडियो में आपको एक नई प्रोसेस की मदद से बताऊंगा जिसमें आपको एक्टिव और इनएक्टिव नहीं मिलेगा, डीबीटी स्टेटस के बारे में भी आपको जानकारी दिखाई देगा। तो दोस्तों अगर आप सभी को आधार ऑफिशियल वेबसाइट के मदद से अपने आधार बैंक सेटिंग स्टेटस को चेक करना चाहते हैं, उस टॉपिक का ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिए, वीडियो का लिंक मैंने आई बटन पर दे दूंगा, आप सभी लोग जरूर देखिएगा। इसी वीडियो में आपको एनपीसीआई की ऑफिशियल वेबसाइट की मदद से दिखाऊंगा आप सभी लोग अपने आधार कार्ड से कौन सी bank account link है इसका कंप्लीटली इंफॉर्मेशन चेक करा सकते हैं। ये कंज्यूमर पर क्लिक करने के बाद अभी आप सभी को सबसे नीचे वाली जो ऑप्शन है भारत आधार सेटिंग इनेबल, इसी पर क्लिक करना होगा। इसी पर क्लिक करने के बाद आपके सामने और एक, एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा। कभी-कभी ये वाली पेज ओपन नहीं होगा, ये रिफ्रेश करके आपको दोबारा से क्लिक करना होगा। अभी आपको इसमें मो-, आधार नंबर पेश करना होगा। जो भी आधार नंबर आपने बैंक अकाउंट से लिंक किया था, यानी आपके पास जो भी आधार कार्ड है वही आधार नंबर इसी पर डाल दीजिएगा। डालने के बाद आपके आधार कार्ड से bank account link है, है कि नहीं ऑटोमेटिकली आ जाएगा। इसके लिए आपका ये आधार नंबर इसी पर डाल दीजिएगा। आधार नंबर डालने के बाद इसमें आपको कैप्चा डालना होगा। कभी-कभी आपका आधार नंबर इसी पर डालने के बाद आपका जो सर्वर है, सर्वर के बजाय से एक ही नंबर डालने से दो नंबर आ जाएगा। इसके लिए आपको इसमें आधार नंबर सही से बार-बार करके डालना होगा। अगर आपने फाइव डाला है तो दोस्तों आपको डबल फाइव हो जाएगा, एक को माइनस करके फिर से आपको दोबारा नंबर डालना होगा। डालने के बाद इसमें आपको जो भी कैप्चा दिखाई दे रहे सेम कैप्चा कोड इसी पर डालना होगा। इन कैप्चा कोड डालने के बाद चेक स्टेटस पर क्लिक करना होगा। चेक स्टेटस पर क्लिक करने के बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर छह अंकों का ओटीपी मिलेगा। सिंपली आपको ओटीपी कॉपी करना होगा। कॉपी करके एंटर ओटीपी की जगह ओटीपी पेस्ट करना होगा। करने के बाद इसमें जो भी लिखा है सबमिट या सबमिट वाली ऑप्शन पर क्लिक करना होगा।
सबमिट वाली ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने स्टेटस ओपन हो जाएगा। इसमें लिखा आ रहा है देखिए गेट आधार मैपेड स्टेटस। इसी पर आने के बाद इसमें आपको ये भी मिलेगा स्टेटस के आधार नंबर की फोर डिजिट। उसके बाद देखिए अपने बैंक अकाउंट कौन सी बैंक अकाउंट से लिंक है इसके बारे में जानकारी मिलेगा। लेकिन अभी आपका मन में ये सवाल आ रहा है कि हम कैसे पता कर सकते हैं कि अपने आधार कार्ड से बैंक अकाउंट जो लिंक है ये तो आपको मिल गया है, लेकिन बैंक अकाउंट में आपने डीबीटी एक्सेप्ट है या इनएक्टिव है, इसके बारे में आप कैसे पता कर सकते हैं। देखिए अगर आपने नई प्रोसेस से स्टेटस को चेक किया तो आपको इसमें मैपिंग स्टेटस की जगह इनेबल फॉर डीबीटी आएगा और जिन लाभार्थी का इनेबल फॉर डीबीटी आ रहे हैं उन सभी लाभार्थी का डीबीटी एक्सेप्ट है और जिन लाभार्थी का डिसेबल फॉर डीबीटी आ रहे हैं उन सभी लाभार्थी का डीबीटी एक्सेप्ट नहीं है, यानी इनएक्टिव करके आ रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल के हिसाब से आधार की ऑफिशियल वेबसाइट की मदद से चेक करने से आपको और एक स्टेटस मिलेगा। जैसे कि आधार की ऑफिशियल वेबसाइट की मदद से आप स्टेटस चेक करने के बाद आपको इसी तरह बैंक सेटिंग स्टेटस एक्टिव लिखा होगा। अगर आपका एक्टिव आ रहा है तो आपका डीबीटी एक्टिव है, अगर आपका इसी तरह इनएक्टिव आ रहा है तो आपका आधार सेटिंग इसमें तो कॉन्ग्रेचुलेशन करके ओके बता रहे हैं, लेकिन अपना आधार बैंक सेटिंग पर डीबीटी यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के लिए एक्टिव नहीं हुआ है। अभी आपको नई वाली ऑफिशियल वेबसाइट पर अगर आपका इनेबल फॉर डीबीटी आ रहा है तो आपका डीबीटी सही है, आप डायरेक्ट बेनिफिट का लाभ उठा सकते हैं। अगर आपका डिजेबल फॉर डीबीटी आ रहा है तो आपको डायरेक्ट बेनिफिट का लाभ नहीं उठा सकते। अभी आप सभी को कमेंट करके बताना होगा कि आपके स्टेटस पर इनेबल फॉर डीबीटी आ रहे है या डिजेबल फॉर डीबीटी आ रहे है, कौन सी bank account link है। अगर आप सरकारी योजना के लाभ ले रहे हैं तो आप पोस्ट ऑफिस पर खाता खोल के अपने आधार से लिंक जरूर कीजिएगा। अगर आपका लिंक बता रहे हैं तो आपको पैसा मिल रहा है कि नहीं, किसका प्रॉब्लम चल रहा है आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा। आपका जो भी कमेंट होगा कमेंट का ऊपर वीडियो बनाने के लिए कोशिश किया जाएगा। अगर आपका आधार बैंक सेटिंग स्टेटस इनएक्टिव आ रहा है तो इसके लिए आपको एक्टिव कैसे करना होगा। अभी हम सबसे बड़ी सवाल का ऊपर बात करेंगे, जिन लाभार्थी का इनेबल फॉर डीबीटी नहीं डिसेबल फॉर डीबीटी आ रहे हैं, जिन जिन लाभार्थी का डिसेबल फॉर डीबीटी आ रहा है उन सभी लाभार्थी को बैंक से एक एप्लीकेशन फॉर्म यानी कि डीबीटी फॉर्म फिलअप करना होगा, जो अपना आधार बैंक सेटिंग होता है। ये फॉर्म आपका बैंक वाइज अलग अलग होगा। अगर आपका पोस्ट ऑफिस का है तो आपको दूसरा बैंक दूसरा फॉर्म फिलअप करना होगा। अगर आप एसबीआई से खाता है तो आपको एसबीआई का फॉर्म भरना होगा, पंजाब नेशनल का पंजाब नेशनल का फॉर्म भरना होगा। मैंने एसबीआई और पंजाब नेशनल बैंक की जो वीडियो है मैंने आई बटन पर दे दूंगा। आप लोग कैसे आप अपने आधार कार्ड bank account से लिंक कर सकते हैं इसके बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दिया है। फॉर्म आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ फाइल भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर अभी आप सभी को कमेंट करके बताना होगा कौन सी बैंक अकाउंट से अपना डीबीटी किया हुआ है, डीबीटी लिंक है कि नहीं। अगर नहीं है तो मैं वीडियो दे दूंगा, वरना आपको पीडीएफ की फाइल दे दूंगा जिसकी मदद से आप फॉर्म डाउनलोड करके आसानी से आप इनएक्टिव को एक्टिव करा सकते हैं। तो दोस्तों चैनल पे पहले बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर अलाउ कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।